शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं onyx के बारे में। ब्लू भी होता है, ब्लैक भी होता है, ग्रीन भी होता है, मल्टीपल कलर होते हैं, मैं आपको बताऊंगा वीडियो में। तो इसके Benefits क्या होते हैं, SHIVAAGO डॉट कॉम पर आपको ये सर्टिफाइड मिलेगा, जेन्युइन मिलेगा, ऑथेंटिक मिलेगा और साथ में अभिमंत्रित भी मिलेगा। तो इसके लाभ जो हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, onyx जो उपरत्न है ये कई रंगों में पाया जाता है। हरे, ब्लू, पीले, पीले के मिश्रण, ब्लैक, धूम्रवर्ण, धारियाँ भी होती है इसमें। तो ये एक बहुगुणी उपरत्न है। onyx एक बहुत ही प्रभावशाली रत्न है। ये अपने रंग और अपनी बेहतरीन प्रभाव क्षमता के कारण ही प्रसिद्ध है। इस रत्न की ऊर्जा आपकी नकारात्मकता को कम करने वाली होती है। यह शरीर में मौजूद विषाक्त चीज़ों को बाहर करके भीतर से शुद्धता का संचार करता है। इस रत्न के उपयोग से व्यक्ति का प्रभाव मंडल जागृत होता है और उसकी जो शुभता है वो फैलती है। और onyx कोई महंगी पत्थर नहीं है, इसे आसानी से प्राप्त कर सकते हो आप। और वैसे ये पन्ना रत्न का उपरत्न माना जाता है। इस रत्न के प्रभाव से बेहतर निर्णय लेने की क्षमता का विकास होता है। राजनीति में रुचि रखने वाले को पहनना चाहिए ज्योतिषीय सलाह पर। हरे रंग का जो onyx होता है वो सबसे उत्तम माना जाता है। यह रत्न मन और दिमाग को नियंत्रित रखने का कार्य करता है। जो व्यक्ति महंगे रत्न नहीं पहन सकते हैं, असमर्थ हैं, उन्हें ज्योतिषीय सलाह पर ये उपरत्न पहनना चाहिए। बुध ग्रह को मजबूत करता है। onyx उन्हें ज़रूर धारण करना चाहिए कि बुध ग्रह मजबूत होकर भी फल कमज़ोर दे रहा है। इस रत्न के प्रभाव से सोया भाग्य जागृत होता है। onyx रत्न की खासियत ये है कि आत्मविश्वास में वृद्धि कर सभी प्रकार के कामों में बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रेरित करता है। इसको ऊर्जा प्रदान करने वाले गुण के कारण ऐसा कहा जाता है कि एथलीट अगर इसे पहनते हैं तो खेल में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं। इस रत्न के प्रभाव के कारण प्रसिद्धि और धन एक साथ मिलता है। समाज में मान सम्मान सब मिलता है। कन्या राशि का स्वामी बुध होता है, इसलिए कन्या राशि के जातकों के लिए पन्ना का उपरत्न onyx धारण करना लाभदायक माना गया है।
इंद्रियों को पैना करना हो या आत्मविश्वास बढ़ाना हो तो onyx रत्न धारण करना लाभप्रद हो सकता है। onyx हमारे मन, मस्तिष्क और सकारात्मक ऊर्जा देता है और एकाग्रता लाता है। जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए कर्म करना ज़रूरी माना जाता है, लेकिन सफलता में प्रार्थना का भी महत्व होता है। लेकिन सफलता पाने में पूजा और रत्नों से भी लोगों को लाभ होता है। onyx एक ऐसा रत्न है जो न सिर्फ चित्र को खूबसूरत बनाता है, बल्कि धारक के विभिन्न बीमारियों से भी रक्षा करता है। चरित्र को तो अच्छा करता ही है। तो onyx एगेट की एक किस्म है। इसमें काले भी होते हैं, सफ़ेद भी होते हैं और यह रत्न दांतों, अस्थियों, अस्थि मज्जा के विकारों को दूर कर उनमें बल भी प्रदान करता है। इसके अलावा तनाव या अवसाद से पीड़ित व्यक्ति भी यदि onyx धारण करे तो उसे मानसिक संतुलन बनाए रखने में मदद मिलती है। onyx एकाग्रता लाता है, इसलिए इसका उपयोग जाप मालाओं में भी किया जाता है। तो इतने सारे Benefits हैं इस रत्न के। पढ़ाई में कमज़ोर बच्चे और छात्रों को onyx धारण करने से लाभ होता है, इससे उनकी एकाग्रता बढ़ती है। onyx रत्न के प्रभाव से मन शांत रहता है। onyx रत्न बुध ग्रह से संबंधित है और बुध का स्मरण शक्ति पर सबसे अधिक प्रभाव रहता है। इसलिए जिन लोगों की स्मरण शक्ति कमज़ोर होती है उन्हें onyx धारण करने से लाभ होता है। व्यापारियों के लिए onyx धारण करना बहुत लाभकारी होता है। इसके प्रभाव से व्यापार में वृद्धि होती है। गणित, कॉमर्स तथा कंप्यूटर से संबंधित शिक्षा प्रदान करने वाले अध्यापकों के लिए ये उपरत्न बहुत लाभदायक होता है। <clears throat> onyx ताकत, स्टेमिना और आत्मनियंत्रण को बढ़ाता है और इसके प्रभाव से मानसिक तनाव, डर, बेचैनी सारी शिकायतें दूर होती है। onyx रत्न बुध की महादशा या अंतर्दशा में या बुधवार के दिन सुबह या बुध की होरा में आप पहन सकते हैं। दाहिने हाथ की कनिष्ठा उंगली में आप पहन सकते हो, सबसे जो छोटी उंगली होती है उसमें उत्तम माना गया है। कुछ लोग, कुछ ज्योतिषी इसे शरीर के बाईं ओर भी धारण करवाते हैं। इसकी राशि मकर है और onyx नकारात्मक बातों या विचारों से हमारी रक्षा करता है। इसलिए यदि नकारात्मक ऊर्जा से स्वयं की रक्षा करनी हो तो onyx रत्न बहुत कामयाब रहता है। तो ये onyx के गुण हैं। आपके दिल, किडनी, तंत्रिका तंत्र, कोशिकाओं, बालों, आंखों, नाखूनों आदि को मजबूत बनाता है। ये अलौकिक गुण है इसके पास। दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बना के रखता है।
तो health भी है, वेल्थ भी है और फैमिली लाइफ भी है, तो सारे हैं। जिन व्यक्तियों के कुंडली में बुध या राहु शुभ भाव में स्थित है और बुध अथवा राहु की ही दशा चल रही है, तो इसके साथ हरे रंग का onyx बुध ग्रह के लिए सबसे उपयोगी रहता है। सिर्फ इतना याद रखिएगा कि पुखराज, मानिक, मोती, मूंगा रत्न और इनके उपरत्न के साथ onyx को धारण नहीं करना चाहिए। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।